Hello everyone, welcome back to your channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, स्वागत है आपका अपने ही चैनल billion Education पे। हाजिर है आपके सामने आपके हिस्ट्री लेके। तो मेक श्योर करें ये एक्सरसाइज होगा CHAPTER नंबर 2, जिसका नाम होगा HISTORIOGRAPHY INDIAN TRADITION। Okay, waste वाला पहला चैप्टर था। तो मेक श्योर करें मैं इसमें बोर्ड के एग्जाम के पैटर्न भी बताते चलूंगा और साथ ही साथ क्या चीजें आप लोगों को फॉलो करना है जिससे आपके मार्क्स ना कटे। मेक श्योर करें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर भी कर दें जो ग्रुप भी आप फॉलो करते हो, और सपोर्ट करें इस चैनल को बाय सब्सक्राइबिंग इट। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चलो, तो ये चैप्टर का नाम है। पहला क्वेश्चन आता है, choose the correct option from the given and also rewrite it. तो यहाँ पे बच्चे एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में गलती करते हैं, रीराइट करने को बोला है, complete the statement and rewrite. तो हम क्या चुन लेते हैं, चलो पहले देख लेता हूँ। Dot dot the first director general of archaeological survey of India, तो ये सभी को मालूम है सर अलेक्जेंडर कनिंघम थे। ओके, तो नाम देख लेते हैं कहाँ पे, सर अलेक्जेंडर कनिंघम। तो ये आंसर होगा। ओके, करेक्ट आंसर है। हमको क्या ध्यान देना बच्चों, इसको वापस से रीराइट करना होता है बोर्ड में, तो एक मार्क कंप्लीट मिलता है। वॉज दी, ये लिख के ऐसे फर्स्ट डायरेक्टर जनरल, इस तरह से आप लोग को लिखना होता है। So you get full marks, ये मेक श्योर करना, रीराइट कर देना। Dot dot translated Sanskrit text of Hitopadesha in German language. ये पहले कौन से लैंग्वेज में था दोस्तों, ये था हमारा संस्कृत, बुक का नाम था हितोपदेश, इंडिया की बुक थी, उसको ट्रांसलेट किया, किसने किया, Frederick Max Muller, Max Muller ये नाम होना चाहिए। ओके, मैक्स मुलर, तो फ्रेडरिक मैक्स मुलर ही करेक्ट आंसर है। ओके, चलो रीराइट कर देना, आंसर लिखा, अब इसी को आंसर रीराइट करके डॉट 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 करके लिख देना इस चीज को, इतने में टाइम जाएगा नहीं आप लोग का। Identify and write the wrong pair in the following set. अब ये आपके बोर्ड एग्जाम में क्या करता है, करेक्ट करने को नहीं बोलता है, जो रॉन्ग है पता करो, एक मार्क मिलेंगे। पहले आता था आज से कुछ साल पहले, करेक्ट करके उसको लिखना भी होता है, 2 मार्क के लिए आता था, लेकिन you people के लिए बहुत ईजी हो गया, सिर्फ पता करना है। तो ये 4 दिए गए, who were the Shudras, subalterns, जो दबे कुचले लोग थे उनके बारे में, स्त्री पुरुष तुलना, फेमिनिस्ट हिस्ट्री, the Indian war of independence 1857, Marxist history. Oh, Marxist history नहीं है ये सर, हमारे वी डी सावरकर जी ने लिखा था। ये था हमारा कौन सा है, ये नेशनलिस्टिक, करेक्ट नहीं करना बच्चों, मैं सिर्फ बता रहा हूँ, नेशनलिस्टिक HISTORIOGRAPHY था। ओके, और ग्रैंड ऑफ कॉलोनियल HISTORIOGRAPHY, तो ये सही है, ठीक है। तो रॉन्ग पेयर देखो यही वाला है, इसको करेक्ट नहीं करना है आप लोग को, सिर्फ पता करते रहिए। Explain the following and its reason. Writing of the regional history received a momentum. ये क्वेश्चन भी आया हुआ था, ऐसे सारी चीजें प्रैक्टिस करके रखिए टेक्स्ट में। हिस्ट्री ज्योग्राफी का एक बहुत अच्छा सिलसिला क्या होता है, इवन साइंस के कुछ जो आपके, आ, सम्स आते हैं डायरेक्टली टेक्स्ट बुक से आते हैं, आप लोगों को ये बात पता होना चाहिए। हिस्ट्री ज्योग्राफी के मेजर क्वेश्चन आप लोगों को सीधा टेक्स्ट बुक से ही दे देता है। टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन जो रहते हैं ना, जो लास्ट चैप्टर में, वहीं से क्वेश्चन आने वाले हैं। तो वो बोर्ड एग्जाम के पहले क्या करना, हमको पहले ही प्रिपेयर कर लेना है।
मोमेंटम रिसीव किया था। तो इसका हम लोग को बताना है रीजन, कुछ नहीं बता देंगे। देखो writing of Indian historians were trained in the British educational system, पहले ये लिखना। अब देखो ये क्या बोल रहे हैं, ये हमारा प्यारा भारत था, यहाँ पे रफ बना रहा हूँ फटफट से समझाने के लिए, तो आप लोग को ये इमेज ध्यान में रहेगी। ओके, तो ये रफ, तो हम लोग के जो ब्रिटिश जो यूके से सीख के आए थे, जो यहाँ पढ़ने गए थे पहले, फिर वो आके यहाँ पे आए तो बोलते हैं अरे यहाँ पे तो बहुत अच्छी चीज़ है, अपने बारे में अच्छी बताते हैं, हमारे इंडिया के बारे में खराब बोलते हैं। तो हमने क्या किया, हमने नेशनल पूरे इंडिया की जो हिस्ट्री थी बोला कि ये बहुत सुंदर थी, बहुत ब्यूटीफुल थी, तो पूरे इंडिया के लिए जो हिस्ट्री लिखी उसको नेशनलिस्टिक बोले। लेकिन आगे चल के हमारे चिपलूनकर ब्रदर्स जैसे लोग भी थे जो बोले क्या कि भैया अगर महाराष्ट्र जैसे जगहों के भी खुद की बहुत वॉरियरशिप, छत्रपति शिवाजी महाराज, बाजीराव जैसे लोगों ने अगर कुछ अच्छी बातें की और वो आपको मोमेंटम देता है तो अपने कल्चर के बारे में डरिए मत, लिखिए। तो वही क्वेश्चन बताना चाहते हैं कि हमको ना मोमेंटम मिला, सब लोग अपने अपने केरला वाले लिखना शुरू किए, फिर यहाँ से तमिलनाडु वाले, फिर कर्नाटका वाले भी शुरू कर दिए थे। तो इस तरह से सारे लोग, और यहाँ पे तेलंगाना ले लो, आंध्र प्रदेश ले लो, तो ऐसे सारे लोग शुरू कर दिए थे बच्चों। ये ध्यान रखने वाली चीज है। तो यही बता रहे थे, ये पढ़ के कहाँ से आए थे, ब्रिटेन वाले एजुकेशनल सिस्टम से। अगर नहीं भी पढ़ के आए थे तो हम लोग धीरे धीरे इनका पैटर्न इंडिया में ऐसे हम स्कूल कॉलेजेस खोले थे जो इनका पैटर्न फॉलो करता था। Show an inclination to restore the pride in ancient glory of India and self esteem of Indian readers. तो देखो दो चीजें इसमें ध्यान रखना कि इंडियन ग्लोरी का प्राइड जो हमारा पास्ट था, एंशिएंट पास्ट, जो हमारे इंडस वैली सिविलाइजेशन आर्यंस की हिस्ट्री थी, जो हम लोग वेदों में थे, उसको वापस से रिजुनवेट, क्योंकि ये अपने को बहुत प्राउड उधर बताते थे। अपनी गली में ये भी बोलते हैं ना, हम भी अपनी गली में देर शाणे थे, हम बोले तुम अपनी गलियों में अपने बखान किए जा रहे हो, हमारी आके यहाँ पे बदनामी। हम बोले कि हम भी इंडिया की जो एंशिएंट पास्ट वाली जो ग्लोरी उसको लाएंगे, और सेल्फ एस्टीम, सब कुछ हर्ट करना, सेल्फ एस्टीम को हर्ट मत करना। अंधा इंसान, अरे इंसान अगर अंदर से अगर हर्ट होता है तो वो बहुत कुछ कर सकता है। तो ये लोग वही किया, हमारे इंटरनल, अ, सोल को हर्ट किया, तो हमने बोला अब बदला लेंगे। तो हमने क्या बोला, लिखना शुरू किया कि इंडियन के लिए the nationalistic historiography helped in triggering, देखो ट्रिगरिंग ये word of the independence movement of Indian people against the British. तो देखो पहले क्या था, ये तो दबा तो हमको रही थी, ये लोग दबा रहे थे, लेकिन हमारे लोगों में ना ये लोग ज्यादा से ज्यादा क्या था, हम लोग बोलते सोचते थे ये बोल रहे तो सही होगा, हमारा रिलीजन थोड़ा छोटा होगा, ऐसा हमको लगता था, यार हम लोग काले होंगे तो हम लोग राज पे। लेकिन इन्होंने क्या कर दिया इस चीज को, इन इंसानों को क्या किया, उठा दिया, राइटिंग ने उनके अंदर प्राइड भर दिया। और जब इनके अंदर प्राइड भरा तो ये लोग बोले कि अब आओ हम तुमको बताते हैं। सो दिस लाइक ऐसे वर्क किया। तो ये आंसर में ये सब लिखना आप लोग को।
In this aspect, the book Indian War of Independence 18 में written by V D Savarkar ji, that is Vinayak, Vinayak Damodar Savarkar is great importance. इन्होंने बोला था 1857 की जो वॉर थी ना, वो जो हमारे मंगल पांडे याद है, उन्होंने पूरा बोला था बी, वो जो गन निकालना था उसमें बीफ का वो मीट यूज़ करते थे या उसका फैट यूज़ करते थे, अ, या तो कुछ कुछ जगहों पे, अ, जो ये होता है पिग होता है उसके, उसके, अ, जो ये रहते हैं फैट को यूज़ करते थे, तो दांत से निकालना पड़ता था। तो ये मंगल पांडे को नहीं, अ, जमा, तो उन्होंने बोला भाई बहुत कुछ हो गया, बहुत सह लिया, हमारे फार्मर्स हमारे ट्राइबल्स को तुमने बहुत परेशान किया, अब ये नहीं सहेंगे हम लोग, अब तो हमारे रिलीजन से छेड़छाड़ कर रहे हो। तो वही हुआ, वो लोग ने रिवोल्ट किया, जो भी सेपॉय म्यूटिनी बोलते हैं उसको, जो थे अटैक कर दिए, तो उनमें मंगल पांडे थे। तो उसको क्या बोले वी डी सावरकर जी काफी बाद में, तो उन्होंने बोला कि नहीं भाई ये जो थी ये ऐसे मत बोलो सेपॉय म्यूटिनी कि हमारे सैनिक लोग विद्रोह कर दिए थे, ना ना ना, ये इंडिया का वॉर का पहले इंडिपेंडेंस के लिए पहली लड़ाई थी ये, जो हम लोग 1857, भले हम लोग को 1947 में मिले, लेकिन बोलते पहली वॉर जो शुरू हुई थी वो यही थी। अब ये वी डी सावरकर ने बुक में बोल दिया, थोड़ा इंपॉर्टेंस दिखा है उस, उस चीज को, अदरवाइज ये लोग दबा रहे थे कि अरे कुछ नहीं हुआ था, ऐसे ही उन दो तीन लोग गुस्से में थे वैसे। Vishnu Shastri Chiplunkar who criticized prejudiced history of ancient India written by British officer inspired the nationalistic, uh, writing in the Maharashtra. तो ये क्या बोलते थे, ब्रिटिशर जब हिस्ट्री लिखते थे बोलते थे हमारा रिलीजन इंफीरियर, छोटे लेवल का है, हम लोग ब्लैक पीपल हैं, हम लोग के अंदर कल्चर नहीं है, हम लोग वेल मैनर्ड नहीं है, तो ये हम लोग क्रिटिसाइज करते थे, बोलते ये लोग बेकार लोग हैं। तो ये क्या बोले, आ, विष्णु शास्त्री चिपलूनकर जी, ये बोले तुम लोग बेकार हो, हम्म, ले, मैं नहले पे दहला ठोका। और उसके बाद हमारे महाराष्ट्र की इतनी रिच हिस्ट्री थी, उसमें भी बोला कि लिखना शुरू करो, अदरवाइज ये ऐसे काम नहीं चलेगा, लोगों को मोटिवेट करो, एक दो लोग मोटिवेट होकर क्या करेंगे, पूरी जनता को, आवाम को मोटिवेट करना है। तो विष्णु शास्त्री चिपलूनकर उनमें से एक थे जो महाराष्ट्र के अंदर लोगों को मोटिवेट किए। तो प्रोवाइडेड मोमेंटम, तो वही हुआ था जो पहले हम लोग बोले थे देश के लिए पूरा लिखेंगे, देश की अच्छी चीज़ों को बताएंगे, ऐसे हम लोग बोले रीजनल चीज़ों के बारे में भी हम लोग लिखेंगे और उनकी जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें लोगों के अंदर भरोसा पैदा करेंगे। बखार बहुत इंपॉर्टेंट है, बखार हर साल क्वेश्चन आता है, आइदर आप लोग को कंप्लीट द चार्ट और ये सब करने के लिए। बखार कुछ भी नहीं है, हम लोग बोलते हैं ना बखार वर्ड में छुपा है बखान, किसी भी गाने के फॉर्म में, कोई भी चीज़ में, कोई भी, अ, स्टोरी को लेके, किसी भी पर्सन के बारे में, किसी भी किंगडम के बारे में लेके ये लोग क्या करते हैं, जैसे बोलते हैं जलज जलज वाहिनी दम्ब दंग दामनी रम तो मुझे सॉन्ग नहीं था ऐसे एकदम बोलता है मोमेंटस सॉन्ग गाते हैं ये लोग, तो वो मोटिवेशन पैदा कर देता है अंदर से कि अंदर से ज्वाला ही ज्वाला आ जाती है। तो जब ऐसे चीज़ों को लिखा जाए या का बोला जाए उसको बोलते हैं बखा। कोई भी टॉपिक पे, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर हो सकता है, किंग किंगडम के ऊपर, कोई इवेंट के ऊपर, कोई फेमस पर्सन के ऊपर हो सकता है, जो भी रहे बखार सब पे लिख सकते हैं बच्चों। ओके, बखार is the historical document of medieval period. तो तीन पीरियड होते हैं, एंशिएंट बहुत पुराना, मिडिवल उसके बाद, और मॉडर्न जो लेटेस्ट होता है। तो ये मिडिवल पीरियड में लिखा गया था। ओके।
It is important because contains history of, देखो क्या बोला था मैंने सभी चीजों के, किंग बारे में, बैटल्स के बारे में, ग्रेट मैन, हिस्टोरिकल इवेंट्स के बारे में भी, मेनी मोर। जैसे पानीपताची बखार आप लोग आगे पढ़ोगे तो जैसे ये सब इवेंट के बारे में भी लिखता था कि कोई अगर घटना हुई है उसके बारे में भी लिखते थे, तो उसमें मोटिवेशन मिलता था। It is considered a part of Marathi literature and it is, uh, it is of various type like Sabhasad Bakhar, Panipatachi Bakhar. तो ये सब हम लोग को चार टाइप में निकल के जाना होता है। होलकरांची कैफियत, तो ऐसे सारे, तो उसमें क्या बताना है कि इसमें क्या छत्रपति शिवाजी महाराज जी की अब बोलते हैं ना उनके बारे में लिखा गया था, होलकरांची कैफियत किसके बारे में, तो होलकर एक कम्युनिटी थी तो उनके बारे में भी लिखा था। पानीपताची बखार, तो पानीपताची बखार में पानीपत द वॉर जो लड़े थे मराठा भी थर्ड वर्ल्ड, अ, जो लड़े थे, तो वो सबसे रिलेटेड लिखते थे या बताते थे। तो ये Marathi, Marathi लिटरेचर, Marathi मतलब Marathi के अंदर लिखा गया लिटरेचर या कॉपी थी, ये बुक थी। तो सेकंड पॉइंट क्लियर। पहला पॉइंट ये बताना है कि मिडिवल, तीन पॉइंट मिडिवल पीरियड का, दूसरा किसी भी चीज पे हो सकता है, एग्जाम्पल हमारे दो-, तीसरे में दे के रखना है आप लोग को। Okay, question 3, answer the following in 20 to 25 to 30 words. Which things are included in the description of by Emperor Babur in the, uh, his autobiography? Autobiography मतलब क्या, खुद से लिखी हुई चीज, जो खुद इंसान लिखता है उसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। तो बाबर जब थे तो वो लिखते थे, तो वो उस टाइम पे क्या ध्यान देना कि उन्होंने अपने अपने बुकों में क्या लिखा था, बुक का नाम क्या था। तो बुक का नाम था तुजुके बाबरी। तो ये बाब-, तुजुके बाबरी बुक क्या था, अगर समझो ये बंदा अगर जा रहा है कहीं पे, अगर समझो यूपी के अंदर चले गए तो उससे रिलेटेड लिखते थे, यार यहाँ पे सोशल सिस्टम क्या है, लोगों का रिलेशन कैसा है, कास्ट है कि नहीं है, लोग एक दूसरे से प्यार कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, तो वैसे सारी चीज़ें। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट लिखी थी फ्लोरा के बारे में, वहाँ की फ्लोरा मतलब प्लांट्स, फौना मतलब एनिमल, तो फ्लोरा मतलब प्लांट्स के बारे में भी लिखा था उन्होंने। तो ये रिलेटेड हमारा देखो एम्परर बाबर, तो बाबर जो था मुगल सल्तनत को स्टैब्लिश करने वाला पर्सन था, इन्हों इनके ये फर्स्ट किंग थे उसके। Wrote his autobiography Tuzuk-e Baburi, ध्यान से, in which he gives about battles he fought during his reign. तो पहली बात तो बंदा खुद की अपनी बड़ाई करेगा, तो पहले पॉइंट में ये जो लड़ाई है इन्होंने खुद लड़ी थी, बैटल जो इन्होंने मारा मारी की थी उसके बारे में लिखा कि मैं कैसे जीता, मैं कैसे हारा। सेकेंड, जहां जहां देखो, he observe during his journey the various cities, regions like customs, traditions, local economy. Custom, tradition, custom क्या होता है कि क्या रूल फॉलो करना है, ट्रेडिशंस मतलब क्या, क्या वो लोग फेस्टिवल मनाते हैं वो सब, लोकल इकोनॉमी मतलब क्या, कहाँ पे हापुस अल्फोंसो मैंगो बिकता है, कहाँ पे लंगड़ा आम मिल, म-, म-, मतलब मिलता, मिलता है, वहाँ पे लोग कमाई कैसे कर रहे हैं, क्या वो लोग पॉट मेकिंग कर रहे हैं या फिर एग्रीकल्चर कर रहे हैं और एग्रीकल्चर में राइस ग्रो करते हैं या वीट ग्रो करते हैं, ये सब सारी चीज़ों के बारे में लिखते थे। तो पहला खुद के बारे में, बुक का नाम था तुजुके बाबरी। फिर जो भी सिटीज़ और रीजन्स घूमते थे ये, वहाँ की local economy, custom, social traditions, ये सब सारी चीज़ें भी थोड़ा यहाँ वहाँ लिख देते थे। चलो What is the contribution of Swatantryaveer Savar, uh, Swatantryaveer Savarkar to nationalist historiography? तो मैंने बता दिया था, मैंने तो जान ही बता दी थी कि ये लोग सोच रहे थे मंगल पांडे जैसे और जो सेपॉय म्यूटनी, जो हमारे, अ, मिलिट्री पर्सन लोग जो ऐसे, अ, बोले थे ना चलो दिल्ली का नारा लगाए थे, मतलब चलो दिल्ली तो बहुत बाद में आया, लेकिन ये जो नारा लगाए थे ये लोग कि मेरठ से ये लोग चल चुके थे पूरा, पूरे सिस्टम को उखाड़ फेंकने के लिए यूरोपियंस के, ब्रिटिशर्स के, तो वो लोग दबा रहे थे कि अरे नहीं बहुत छोटी चीज़ थी ना, ऐसे कोई कौन क्यों अपनी बदनामी सहना चाहेगा बच्चों, सब अपनी बदनामी छुपाना चाहते हैं। लेकिन हमारे जो वी डी सावरकर जी तो बोले क्या समझे थे, छोटा बच्चे थे क्या, हाँ ये हमारा पहला वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, नाम दे दिए कि इसको छोटा मोटा मत समझो, ठीक है। तो ये उनका कंट्रीब्यूशन था। जलद जलद जवाहिनी मदम ददम, तो ये क्या करते थे, एकदम मोटिवेट कर देते थे। The writings of Swatantryaveer Savarkar were infused with nationalistic. Nationalistic तीन आइडियोलॉजी होती है, एक, एक होता है कैम्ब्रिज आइडियोलॉजी, एक होता है हमारा ओरिएंटलिस्ट और एक होता है नेशनलिस्ट। नेशनलिस्ट मतलब देश के बारे में अच्छा लिखेंगे, ब्रिटिश वाले हमारे देश को खराब, अपने आप को अच्छा। ओरिएंटलिस्ट क्या बोलेंगे कि अरे हाँ यार हम तो पता करना चाह रहे हैं आप लोग ईस्ट के अंदर, ईस्ट मतलब वो लोग वेस्ट में थे, हम लोग उनके लिए ईस्ट में थे, ये सब समझाया हूँ मैंने लेक्चर्स के अंदर। तो बोलते थे ईस्ट के बारे, कल्चर के बारे में जानना ये भी बहुत रिच है, लेकिन अल्टीमेटली ये लोग भी खराब थे, हम लोग का अंदर से बोलते हैं ना कि एक्सटॉर्शन करना चाहते थे और हम लोग को सताना चाहते थे। तो नेशनलिस्टिक एक करारा जवाब था उन दोनों के लिए, तो ये उन्होंने स्टार्ट किया था, मतलब, अ, उसके अंदर बहुत अच्छे से किया था। He looked at the revolt of 1857 as the first war of independence and wrote the book Indi-, The Indian War of Independence 1857. तो इसको बोला फर्स्ट, ये जो रिवॉल्ट हुआ था, किसने रिवॉल्ट किया था बच्चों, याद रखना मंगल पांडे जी का। His book gave inspiration to nationalistic historiography which helped in triggering independence movement of Indian people against British. Even the writing of regional history got momentum. पीछे किया था तो नेशन के बारे में हमारे देश के लोग बोले कि yes sir, yes sir, how the जोश, हाय सर, ऐसे बोले। फिर इसके बाद लोकल, अ, जो लोकल थे वो भी बोले कि यार हाँ हमने छत्रपति शिवाजी महाराज के, अ, मतलब हम लोग ने ब्लड लाइन से हैं, अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अब उन्होंने एक बहुत अच्छा डायलॉग मारा था या उन्होंने बहुत अच्छा एक मैसेज दिया था, राज्य छोटा ही रहे लेकिन खुद का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें इंस्पायर की थी, इससे देश वाले तो हुए, साथ ही साथ लोकल एरिया, लोकल HISTORIOGRAPHY भी मोमेंटम में आई। Okay, The attention of historians was drawn towards the history and geographic condition and variation in the South Indian region. तो देखो इनकी कंडीशन क्या है, ज्योग्राफी कैसे, तो इनको बाद में मालूम पड़ा यार हमारे पास कोल्ड डेजर्ट भी है लद्दाख में, तो थार जैसा हमारा हॉट डेजर्ट भी है, हमारे पास कोस्टल रीजन भी है, हमारे पास गंगा जैसे अलूवियल प्लेन बनाने वाले रीजन भी है, हमारे पास ये वर्ल्ड के सबसे यंग फोल्ड माउंटेन है, हमारे पास वर्ल्ड की one of the biggest rivers है, हमारे पास एकदम धड़ा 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 करके बहने वाली ब्रह्मपुत्रा रिवर भी है, हमारे पास एक, अ, साउथ में, अ, पेनिनसुला भी है हमारे पास जो तीनों साइड वाटर से घिरी पड़ी है, हमारे पास आइलैंड्स भी हैं, हर एक चीज है इनके पास। तो, तो ऐसे लोगों को पता चला।
तो चार पॉइंट में खत्म कर देना, आप लोग भी डिटेल में करना है। व्हाट इज मार्क्सिस्ट हिस्ट्री? देखो मार्क्सिस्ट हिस्ट्री आप लोग ने पहले CHAPTER के अंदर दोस्तों किया रहेगा, कार्ल मार्क्स। तो मार्क्स जो बोलते थे कि देखो हैव, हैव नॉट, हैव वाले के पास सारी सहूलियत है, हैव नॉट वाले के पास कुछ भी नहीं, इनका बेड़ा गर्क हुआ पड़ा है, तो ये लोग क्या करेंगे, रिवॉल्ट करते रहेंगे एक दूसरे से। हैव वाले अपना पोजीशन छोड़ना नहीं चाहेंगे, हैव नॉट वाले क्या करेंगे, ये बोलेंगे तुमको नीचे ला के दिखाएंगे। तो ये हमेशा स्ट्रगल होता रहेगा। नहीं बोला था ये डिपेंड करता है कि दोनों का रिलेशन कैसे होगा, डिसाइड करता है कि फंडामेंटल नीड ये दोनों की सेटिस्फाई हुई है कि नहीं। दूसरी चीज़ कौन है ओनर एंड नेचर ऑफ, ध्यान रखना है, मैंने बोला था मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के, इससे डिसाइड होगा ये लोग कैसे रिलेशन करेंगे। इसी के ऊपर जो हमारी हिस्ट्री लिखी जाएगी तो उसको बोलेंगे मार्क्सिस्ट HISTORIOGRAPHY। अब मार्क्सिस्ट वालों का जनरली एक प्रिंसिपल होता है। देखो दो टाइप के लोग होते हैं, एक होते हैं राइट विंगर्स, ये मेरा राइट है, आप लोग के लिए इधर राइट आ रहा होगा, लेकिन राइट विंगर्स एक लेफ्ट विंगर्स होते हैं। लेफ्ट विंगर क्या बोलते हैं, हर एक जगह चेंज चाहते हैं, और इनके हिसाब से पास्ट में ज-, बहुत सारी चीज़ें गलत हुई थी। तो जैसे कि, आ, अगर हम लोग बोलें इंडिया का पास्ट कल्चर, तो ये लोग बोलेंगे कि उतना अच्छा नहीं था, आज अच्छा करना है और अच्छा करना है, तो पास्ट को क्रिटिसाइज करेंगे और हमेशा चेंज मांगेंगे, मतलब आज की गवर्नमेंट चेंज हो जानी चाहिए और मूर्ति लोग को मूर्तियाँ नहीं रहनी चाहिए, कास्ट के सिस्टम कम, ये सब क्लास कुछ नहीं रहना चाहिए। वहीं पे राइट विंगर्स क्या बोलेंगे, ये लोग भी मतलब कास्ट को लेकर दोनों बोलते हैं, लेकिन एक पॉइंट ध्यान रखना, ये लोग बोलेंगे कि हर एक पास्ट की चीज़ सही थी, नो डाउट कास्ट को दोनों क्रिटिसाइज करते हैं कि कास्ट में सपरेशन बहुत खराब था, तो ये बोलेंगे राइट पास्ट की सब चीज़ें अच्छी थी, गुप्ता पीरियड, टेम्पल आर्किटेक्चर, ऐसे मुगल आर्किटेक्चर, कितने आर्किटेक्चर थे। राइट विंगर्स उसको सपोर्ट करेंगे, वो चीज़ें वापस रखो, चेंज नहीं मांगेंगे कि सिस्टम बहुत अच्छा था हमारा, ओल्ड सिस्टम ही बहुत बेस्ट था, उसको रखते हैं। ये लोग बोलेंगे ओल्ड सिस्टम खराब था, उसको हटा दो। तो यही आइडियोलॉजी होगा, तो आप लोग मार्क्सिस्ट हिस्ट्री में यही देखोगे। ओके, देखो Marxist theory school of HISTORIOGRAPHY is considered effect that occur from particular social event and its significance in society. Start ही होता है कि पर्टिकुलर इवेंट हुआ, जैसे कि समझ लो कि, आ, हम लोग इवेंट लिखते हैं कि किसी भी कास्ट, लोअर कास्ट वाले को सप्रेस किया गया अपर कास्ट वालों से, तो ये सप्रेशन का ये एक इवेंट है, उसका सोसाइटी पे क्या इंपैक्ट पड़ा, इसी से ये लोग स्टार्ट किए थे हिस्ट्री लिखना। Next, The Marxist writings include the need for means and the modes of production and in, uh, industrial relation, जो मैंने अभी बताया कि means of production, MOP जो मैं बोलता हूँ, तो need of, uh, need, need for the means and modes of production. Means मतलब फिर से बता देता हूँ, चलो मोड्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं ना, means of production, means and modes of production.
प्रोडक्शन एंड मीन्स। तो समझो ये हैव वाले हैं, ये हैव नॉट वाले हैं, तो इनके पास जो रास्ते हैं मोड्स ऑफ प्रोडक्शन, पैसा कमाने, पैसा कमाना सबका ऑब्जेक्टिव है, ये भी हैव नॉट वाले भी हैव वाले भी कमाना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए आपको इंडस्ट्री, जॉब, एजुकेशन, ये सब सारी हेल्थ, ये सब सारी चाहिए ना, तो इनके पास वो सारी चीज़ें, हैव नॉट वाले के पास हेल्थ खराब होता है, इनके पास घर भी नहीं होता, बेसिक नीड्स भी नहीं होती, इंडस्ट्री भी नहीं होती, जॉब भी नहीं होती, एजुकेशन तो इनके पास नहीं है। तो इनके पास मीन्स है किसके लिए, प्रोडक्शन के लिए, और मोड्स बहुत सारे अवेलेबल चीज़ें जिससे ये लोग अर्न क्या कर पाते हैं, जो लाइवलीहुड के लिए सारी चीज़ें रुपीज़ अर्न कर पाते हैं, और उससे वो लोग गुची, बुगाटी वेरॉन सारी चीज़ें खरीद पाते हैं, ये नहीं खरीद पाते। इससे डिसाइड होता है कि सोसाइटी में रिलेशन कैसा होगा, ये बताया था। In India, Marxists include the caste system as a main theme and changes that happened in the caste system. तो ये कास्ट सिस्टम, जैसे मैं बोला ना कास्ट को लेके मैं पहले ही बोला था, कास्ट सिस्टम में लेके पा-, पास्ट में जब कास्ट सिस्टम आया कैसे, पहली बात पहले इसको वर्ण बोलते थे तो वर्ण कास्ट में हो गया, फिर उसके लेके लफड़े हो गए, फिर उसमें बहुत सारी किसी को दबाया गया, किसी को फायदा हुआ, फिर आज कैसा है। तो ये कास्ट में ओरिजिनली ये क्या होता है, कोई भी सोशल इवेंट से रिलेटेड, उससे रिलेटेड क्या इंपैक्ट पड़ा सोसाइटी पे, वो सारी चीज़ें। तो ये हमारे यहाँ पे सोशल इवेंट कौन सा लेते हैं, कास्ट जब आया था और उसका इंपैक्ट सोसाइटी पे, तो कास्ट से रिलेटेड, तो कार्ल मार्क्स से इंस्पायर्ड थे ये लोग, इसलिए मार्क्सिस्ट। अब यहाँ पे देखो नाम दिया गया सबके, आ, ये आप लोग को कर लेना है, नाम में आता है। सबसे जो इम्पोर्टेंट नाम है जो मार्क्सिस्ट हमारे इंडियन के लिए थे, दामोदर धर्मानंद कोसंबी, ठीक है, रामशरण शर्मा, एस ए डांगे, ये लोग बहुत इंपॉर्टेंट थे। Comrade Dange wrote the book title primitive communism to slavery, which considers the Marxist method of history, uh, writing history. Marxist method मतलब क्या होता है, किसी भी इवेंट को लो, उस पर सोसाइटी का इंपैक्ट और जनरली लोअर पॉपुलेशन के बारे में सोचो। तो तीन लोग का नाम शरण, रामशरण शर्मा, हमारे डांगे जी एंड कोसंबी, ये तीन लोग का नाम जरूर लिखना आप लोग। आगे बढ़ते बच्चों, what is the contribution of इतिहास अरे इतिहासाचार्य वी के रजवाड़े। ओके, तो जो इतिहास को पूरा चर्चा में लाया, मतलब पूरा जो उसको एक्सपांड किए वी के रजवाड़े जी के बारे में क्या हम लोग करना है। देखो, V K Rajwade is well known for Marathi writing on history, linguistic, etymology and grammar. Etymology क्या होता है, किसी भी वर्ड का प्रोनाउंसिएशन, उसकी मीनिंग। लिंग्विस्टिक मतलब भाषा का ज्ञान, Marathi पहले पास्ट में कैसी थी, आज कैसी है, तो ये सब सारी चीजें। लिंग्विस्टिक के बारे में अच्छी खासी नॉलेज रहना। तो एटमोलॉजी उससे रिलेटेड शब्द, उससे और ग्रामर, तो शब्द और ग्रामर मिलके हम लोग को कोई भी लैंग्वेज बनाते हैं। तो राइटिंग ऑफ हिस्ट्री, Marathi, और कैसे भी हिस्ट्री लिखते थे, Marathi राइटिंग लिखते थे। तो ये तीन चार चीजें लिखना है। पहली तो लिंग्विस्टिक, लिंग्विस्टिक किससे बना होता है, एटिमोलॉजी प्लस ग्रामर से। तो इस तरह से आपका ये पॉइंट वी के रजवाड़े जी के बारे में पहला पॉइंट क्लियर हो जाएगा।
Next, his contribution include following. पहला तो ही कंपाइल्ड एंड एडिटेड, ध्यान से, मराठ्यांच्या इतिहासाची साधने इनटू 22 वॉल्यूम। अगर आप लोग को Marathi इतिहास जानना है तो वो कैसे पता करेंगे, तो वो हम लोग को सोर्स बताए, तो मतलब ये मीनिंग ध्यान रखो, मराठ्यांच्या इतिहासाची साधने कैसे कैसे तरीकों से आप Marathi इतिहास को जान सकते हो, तो उसको 22 वॉल्यूम में किया, 22 बुक बनाए उसके लिए। अगर आप लोग को अगर क्या जानना है Marathi इतिहास, तो इनके जो हमारे क्या था वो पूरे 22 के 22 बुक के वॉल्यूम को क्या बोलते थे, मराठ्यांच्या इतिहासाची साधने, साधने मीन्स हमारे सोर्स। ओके, तो वी के रजवाड़े जी का ये फोटो भी है। According to him history should include all aspects of past. देखो ये मॉडर्न HISTORIOGRAPHY जैसा दिख रहा है ना, बोलते हैं हिस्ट्री के अंदर लिख रहे हो तो ह्यूमन का जो भी पास्ट में सारी चीजें हुई थी वो सब लिखो, जो भी ह्यूमंस के साथ हुआ था। कास्ट के बारे में लिख रहे हो तो कास्ट से रिलेटेड सारी चीजें। अगर टेम्पल आर्किटेक्ट तो टेम्पल में ह्यूमन का क्या रोल था, किसने बहुत अच्छा, अ, चेंज लेके आया, ह्यूमन का बारे में पास्ट में बहुत अच्छे से लिखो। तो ये पहले बात बोले थे। History should be collected from various sources which should be authentic in nature. तो आपको जो भी कॉइन्स, स्कल्पचर्स, आर्किटेक्चर्स और उसके बाद आप लोग ले लो आर्कियोलॉजी, जमीन में दबी हुई चीज़ें, पॉट, ऐसे जितने, आ, फिर inscriptions, pillars, rock, cave painting, जो भी सारी चीज़ों से आप लोग को अगर मिल रहा है हिस्ट्री के बारे में नॉलेज मिल रहा है, गो फॉर इट। लेकिन उसको एक बार ऑथेंटिक है कि नहीं चेक करो, क्योंकि बाद में जैसे मैंने बताया था बहुत सारे कॉपी लोग बहुत सारा चीज़ पढ़ के लेके आए, एकदम नीचे जो लिख के आज हम लोग बुक पढ़ रहे हैं ये सब सबका थोड़ा थोड़ा पार्ट है, जो जिसको मन किया वहाँ से उठा के लिख दिया। तो बोलते हैं ऑथेंटिक है कि नहीं, पहले ये हमेशा सोच लो पढ़ने से पहले आप लोग। तो वी के रजवाड़े जी ये कहते हैं। Third, he believe that any description of a human event in HISTORIOGRAPHY should be included in a balanced combination of three factors, time, space and personalities. ये तीन चीज करना है, टाइम, स्पेस एंड पर्सनालिटी। अगर आप जो पास्ट में हिस्ट्री लिख रहे हैं हम लोग पास्ट में और ह्यूमन के बारे में रिलेट लिख रहे हैं, तो तीन चीजें बहुत जरूरी बताना है। अगर मैं बोलना चाहूँ कि हमारे इंडिया में टेम्पल आर्किटेक्चर गुप्ता पीरियड से एकदम सुपीरियर होगा, अच्छी क्वालिटी का होगा, मतलब वर्ल्ड लेवल का आर्किटेक्चर या वर्ल्ड लेवल का छोड़ो लेकिन सुप्रीम जो आज भी फॉलो होता है, तो कौन से टाइम में हुआ, कौन सी जगह पे हुआ और किसने कराया, ये तीन चीजें से ही अगर आप ह्यूमन हिस्ट्री लिख रहे हो तो लिख पाओगे और पढ़ने वाले को मजा भी आएगा। तीन चीजें, टाइम, स्पेस एंड पर्सनालिटीज, ये तीन एस्पेक्ट हमेशा लिखना जब भी हम लोग HISTORIOGRAPHY और ह्यूमन की ह्यूमन से ह्यूमन ह्यूमन इवेंट से रिलेटेड लिखना चाह रहे हैं तो। सो देखो ये आप लोग को इस तरह से क्वेश्चन बुक में आता भी है दोस्तों, जेम्स मिल्स उनके बुक का नाम, ग्रैंट डफ और इनके बुक का नाम, तो ये देखो मैंने वहां पे लिख दिया है। ग्रैंट डफ का history of Marathas, Mount, Mount Stuart Elphinstone जो हमारे गवर्नर थे हमारे मुंबई के, द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ऐसे डांगे, प्रिमिटिव कम्युनिज्म टू स्लेवरी अब भी पढ़ा हमने, doctor Baba Saheb Ambedkar, who were the Shudras. Okay.
चलो इस तरह से के भी चार्ट आता है, जो चीज नहीं दिया गया आप लोग को वही भरना रहता है। जैसे देखो यहाँ पे तीन दिया है, तीन तीन का one two three, one two three, तो ये जो एक कलर वाले हैं ये एक तरह से मतलब क्या होता है, description fought by, uh, uh, battles fought by the, description of the battles fought by the Babur. तो ये बुक का नाम अंदर है तो बीच में वो पर्सन का नाम होगा, तो यहाँ पे बाबर का नाम होगा। हिस्ट्री ऑफ कश्मीर कल्हाना, तो बुक का नाम अंदर था, तो राज तारंगनी बुक का नाम था, तो बुक का नाम हमेशा अंदर रहेगा। दी रेन ऑफ छत्रपति शिवाजी महाराज, तो सभासद बखार, तो ये लिखा था हमारे खुद जैसे कृष्ण आनंद सभासद, तो कृष्णा जी आनंद सभासद, इसलिए नाम सभासद से बखार आया। पर्पस ऑफ HISTORIOGRAPHY जलालुद्दीन बरानी, तो इनकी बुक का नाम था हमारे जो रहेगा, इनका नाम था तुझके, अरे तारीख फिरोज शाही या तारीख फिरोज शाही। तारीख फिरोज शाही क्यों? क्योंकि उस टाइम पे राजा फिरोज शाह थे, तो ये ध्यान रखना है। इस तरह से आपका ये कंप्लीट हो जाता है। ओके, अब देखो ये ओरिएंटलिस्ट HISTORIOGRAPHY क्या थे। ओरिएंटलिस्ट HISTORIOGRAPHY गाइस कुछ नहीं थे, मैं बोला तीन टाइप के थे। ब्रिटिश वाले थे, बीच में ओरिएंटलिस्ट थे जिसको हम लोग कैम्ब्रिज स्कूल भी बोलते हैं, जो ब्रिटिश वाले थे, बीच वाला ओरिएंटलिस्ट, एंड थर्ड नेशनलिस्ट। नेशनलिस्ट देश को बहुत प्यार करके बताएंगे, ब्रिटिश वाले अपने देश को बहुत प्यार और उनको इंफीरियर बताएंगे, अपने आप को सुपीरियर। इन, ये जो ओरिएंटलिस्ट थे ये लोग क्या बोलेंगे, क्यूरियोसिटी दिखाएंगे कि अरे यार हम लोग वेस्ट में ईस्ट के पास रिच कल्चर है, उनके पास बहुत सारी चीज़ें, अ, जानने लायक है, उनके आर्किटेक्चर, उनका system, religion, culture, so we should go and read about that thing, and उनको अच्छी अच्छी चीज़ें पता करनी चाहिए। तो ये अपीयर होते हैं कि बहुत अच्छे हैं, लेकिन बाद में आगे मालूम जाके पड़ा कि इनका भी इंटरेस्ट रिलीजन कल्चर को जान के ये था कि जितना ज़्यादा देखो, ज़्यादा आज बोलते हैं ना बिग डेटा का रोल है भाई, जितना ज़्यादा डेटा उतना ज़्यादा आप लोग को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। जी हाँ, माइक्रोसॉफ्ट, अरे माइक्रोसॉफ्ट बोल रहा हूँ, फेसबुक देखो डेटा सेल भी करने, ऐसे सारे चीज़ें पाई जाती हैं कि शायद से वो सेल भी करते हैं। तो डेटा का बहुत बड़ा रोल है और इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं डेटा। तो ये लोग भी देखो पहले से डेटा जमा कर रहे थे, जितना ज़्यादा डेटा पता चलेगा, इनकी खूबियां इनकी कमियां मालूम पड़ेंगी, तो इनके ऊपर और कुछ साल रूल कर पाएंगे। तो स्टार्ट में अपीयर क्या होते हैं ऊपर ऊपर से बहुत अच्छे, मुआ, लेकिन अंदर से मालूम पड़ते हैं छूका, अरे हम लोग छूका बोल रहा हूँ, चाकू खोप रहे थे सीने में। Orientalist school of HISTORIOGRAPHY includes thoughts of European. देखो यूरोपियन बोला ना, ये वही लोग हैं, वो वहीं के भी, वहीं के लोग हैं, यूरोप के ही, who showed interest in the civilization and the countries of the East as they encouraged and respected their history too. तो देखा ये, ये बोलते हैं कि हमारे ये वेस्ट वाले हैं, इंडिया इधर है, तो इनके लिए हम लोग ईस्टर्न कंट्रीज हो गए। इंडिया के अलावा इंडोनेशिया जैसी कंट्री भी, चाइना भी, आ, ये सब भी हो जाते थे। तो ये यूरोपियंस ही पूरे, अब ब्रिटेन नहीं बोलना है, ब्रिटिशर्स नहीं, यूके पूरा हमारा जो बोलते हैं यूरोप इतना बड़ा है, तो इधर एक आइलैंड है वो यूके है, यूरोपियंस इन सबको साथ में बोलते हैं। तो इनमें से बहुत सारे लोग इंटरेस्ट दिखाए कि ईस्ट के बारे में जानते हैं।
मैं क्यों ईस्ट बोल रहा हूँ, क्योंकि आप लोग को मेरी स्टोरी याद रहे, कुछ बच्चे जो रहते हैं स्टोरी याद रखते हैं, तो they were interested in knowing the history about the India, not India, including India but also about others also. तो ईस्ट लिखना word. These scholars came to be known as Orientalists. Their focus was on Sanskrit literature, Vedic literature and traditions. तो मैं जैसे बोला था कस्टम्स, ट्रेडिशन, वैदिक लिटरेचर, क्योंकि हमारे पास चार वेद थे भाई, वेदों में एक नंबर ज्ञान दिया है, बहुत अच्छी सारी चीजें बोली थी। We should inculcate everything, it's not like religious books है, आप पढ़ोगे तो वो धर्म के बारे में बात नहीं करते, वो सिर्फ इवेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो बुक बहुत अच्छी है, लेकिन जस्ट बिकॉज इंडिया में पॉलिटिक्स ऐसा चल रहा है कि सब सोच रहे हैं कि वो एक पर्टिकुलर रिलीजन या किसी का भी, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो ये जो ऐसे लिखे तो उनको बोल दिया ओरिएंटलिस्ट, ओके। तो ये लोग क्या किए, इंटरेस्ट दिखाया हमारी हिस्ट्री में, और किसमें भी स्पेसिफिकली वैदिक हिस्ट्री में जानना चाहते हैं, संस्कृत के बारे में जानना, क्योंकि ये सब संस्कृत लैंग्वेज में ही लिखा गया था। अब उसमें क्या होता है, found similarities between Sanskrit and European language which help them to formulate believe that ancient language is the mother of all Indo European language. तो ये क्या बोले, ध्यान से सुनना, दो पॉइंट है इसमें। इनको ऐसा लगा कि त्रिकोणमिति इंडिया में बोलते हैं, इनमें ट्रिगोनोमेट्री बोलते हैं। इंडिया के अंदर बहुत सारी चीजें, जैसे त्रिकोणमिति का एक एग्जांपल दे दिया तो उनके यहाँ पर ट्रिगोनोमेट्री बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स थे जो मैच खा रहे थे। तो ये क्या बोलते हैं, इंडिया और यूरोप में जो भी लैंग्वेज हम लोग बोल रहे हैं, जो भी लैंग्वेज है, उनकी एक मदर लैंग्वेज होगी, उनकी एक, देखो यूरोप में जो भी लैंग्वेज बोले जा रहे हैं और इंडिया के अंदर जो भी लैंग्वेज बोले जा रहे हैं, इनकी एक मदर लैंग्वेज है। मदर क्यों? क्योंकि मदर से सन और डॉटर आते हैं, तो मदर लैंग्वेज जो यूरोप में गए होंगे कुछ लोग, कुछ इंडिया में, इसलिए सिमिलैरिटीज है। जैसे ट्रिगोनोमेट्री को त्रिकोणमिति, ऐसे बहुत सारे वर्ड है, लेकिन अभी मेरे दिमाग में नहीं आ रहे हैं। ओके, तो ये होगा, तो ये इनको पता चला, कौन इसको, ओरिएंटलिस्ट को। द नोटेबल ओरिएंटल, देखो Friedrich Max Muller, who expressed the interest in Sanskrit literature and translated the Sanskrit text of Hitopadesh in German language. ये हमने फिलिंग द ब्लैंक्स में भी किया था, तो मैक्स मूलर का नाम जरूर लिखना। नेशनलिस्टिक HISTORIOGRAPHY, इसके बारे में तो मैं बता ही चुका हूँ, अब भी बताया कि सारे किसी भी इसमें आपको नाम याद रखना है, क्योंकि क्या जैसे कि आप लोग कोसंबी नाम जैसे सरनेम ले रहा हूँ मैं, सॉरी, के एस कोसंगी, दांगे, रामशरण शर्मा, इनका नाम देखोगे तो आप लोग ध्यान रखना, मैच द फॉलोइंग में आता है या कभी भी कुछ ऐसे करने के लिए फाइंड द ऑडमैन, कुछ भी टाइम में आ सकता है। तो मार्क्सिस्ट HISTORIOGRAPHY से रिलेटेड थे। ऐसे हमारे, अम, नेशनलिस्टिक में भी नाम आता है, चिपलुंकर, अ, फिर, अ, सावरकर जी का, फिर उसके बाद हमारे, अ, एम जी रानाडे जी का, तो ऐसे नाम आते हैं। तो आम, आर के प्रसाद मिश्र, तो ऐसे बहुत सा-, बहुत सारे लोगों का नाम आता है, तो वो पता करना चाहिए कि कौन कौन सा कहाँ पे बिलोंग। मैंने ये सब तो बता दिया आप लोग को। ओके, देखो historical writings which are related to war of independence, ये सारी चीज़ें मैंने बता दी आप लोग को, हर एक चीज़। सिर्फ अपने को क्या करना, ये जो नाम है, मेरा काम यहाँ पे ये नाम वाला बताना है।
देखो एम जी रानाडे को जो मैं बोल रहा हूँ, एम जी रानाडे बोल रहा हूँ, that is Mahadev Govind Ranade, इनको ही शॉर्ट में M G Ranade. V D Savarkar, Vinayak Damodar Savarkar, Radha Kumud Mukherjee and many more. तो ऐसे और भी आते हैं, उनका नाम याद रखना है। तो ये सब मैंने बताया, देखो बायस्ड मैनर में ये सब बताया मैंने आप लोग को, ये बायस्ड थे, अपने को सुपीरियर हमको इंफीरियर बताते थे। तो नेशनलिस्ट वाले बोले कि हम लोग को ये नहीं करना है तुम्हारा, हम लोग बोलते ना करारा जवाब देंगे। अब सब अल्टर्न्स की हिस्ट्री, सब अल्टर्न्स में हम लोग को देखो चार नाम आएंगे। अब चार नाम में हम लोग को एक आएगा एंटोनियो का, दूसरा आएगा गुहा का, तीसरा आएगा हम लोग को, अ, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का, और चौथा याद रखना महात्मा फूले जी का। ये चार नाम सबअल्टर्न्स की हिस्ट्री में ही आएगा। अब सबअल्टर्न्स की हिस्ट्री क्या होती थी, देखो हमेशा जो हिस्ट्री लिखी थी और जिसके बारे में लिखी जा रही थी, जैसे हिस्ट्री में जब भी आप पढ़ोगे, बचपन से हम लोग बोर हो चुके हैं, इसलिए आपका भी इंटरेस्ट हिस्ट्री में कम हो जाता है, लेकिन बोर्ड में चालीस मार्क यही देखे जाता है कि जो लिखते थे वो किंग के बारे में, और जो लिखता भी था तो किंग के ही उसके मंडली में से कोई लिखता था। तो it was always consider कि बहुत ऊपर वाले लोग ही लिखते हैं, चाहे पैसे में, कास्ट में, क्लास में, जो ऊपर वाले लोग हैं ऊपर वाले के बारे में ही लिख रहे हैं, नीचे वाले के बारे में तो जो इतने सारे लोग हैं उनके बारे में कोई लिख ही नहीं रहा है। तो जब लोअर क्लास या फिर लोअर पॉपुलेशन वाले या गरीब लोग, पुअर, जो भी दबाए कुछ लोग, ऐसे लोग जब हिस्ट्री लिखना शुरू करें, जी हाँ उनमें से कोई, उसको बोलते हैं सबअल्टर्न हिस्ट्री। इसलिए मैं चार नाम जरूर है। एंटोनियो का नाम क्यों आएगा, क्योंकि उन्होंने इटली के थे, वो वो पूरे वर्ल्ड में इस चीज को जिसने पूरे वर्ल्ड के लोगों को जाके दिखाया, इटली का पर्सन था वो, तो एंटोनियो वहां से। तो इंडिया में फिर गुहा जी ने इंट्रोड्यूस कराया, उसके बाद महात्मा गुहा, मा-, अरे महात्मा फूले जी और हमारे, आ, डॉक्टर, आ, डॉक्टर अंबेडकर जी का नाम आना चाहिए। तो ये आपका आंसर कंप्लीट होगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों, देखो एंटोनियो ग्राम्सी, ये एंटोनियो ग्राम्सी का नाम मैं ये हमेशा बोलता हूँ, देखो बॉटम मोस्ट जो सबसे नीचे वाले वो लोग लिखे, तो ये इटली से बिलोंग करते थे, जिन्होंने पूरे वर्ल्ड में बोलते कि जो ये थॉट लेके आए कि देखो मार्क्सिस्ट भी थॉट था, ओरिएंटलिस्ट भी एक थॉट था, फेमिनिस्ट भी एक थॉट था, तो ऐसे दबे कुचले लोगों का मतलब जैसे कि जो नीचे नीचे जिनको दबाया गया था वो लोग की हिस्ट्री अगर लिखी जाए तो कैसा होगा। तो ये आइडिया कॉइन किया था एंटोनियो ग्राम्सी ने, इसको प्रमोट किया था। देखो रंजीत गुहा जी ने इंडिया के अंदर बोलते हैं बहुत इसको प्रमोट किया था। अब आते हैं हमारा, अब महात्मा फूले जी जो इंडिया के अंदर जिसका इम्पैक्ट बहुत था, जो रियल में वो सोसाइटी को बिलोंग करते थे महात्मा फूले, तो इनके बुक का नाम लिखना है अपने को, the term, अ, शूद्र अतिशूद्र, इनकी बुक का नाम था, अभी नहीं दिया गया। दो बुक है इनकी, गुलामगिरी एंड शूद्र अतिशूद्र।
तो देखो शूद्र मतलब क्या होते हैं, जो लोअर कास्ट, आपको पता होना चार कास्ट है, ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य एंड चौथा शूद्र। तो शूद्र जो बोलते हैं वो लोअर सबसे कास्ट हो, तो जनरली ऐसा माना गया कि ऊपर कास्ट वाले ने लोअर कास्ट को दबाया गया था। अब ये शूद्र के अंदर में भी ना, ये शूद्र लोग में भी कुछ अमीर हुए जिनको कुछ जैसे प्र-, अच्छे प्रॉफिट मिले, कुछ इनका अच्छा चीज़ था, तो ये लोग भी अपने में ही किसी किसी को दबाते थे। तो ये भी जिसको दबाए, ऊपर वाले दबाए, और ये लोग ने भी जिसको दबाए वो था अति शूद्र। तो ये सब कॉइन किसने किया था, हमारे महात्मा ज्योतिराव फूले ने। ओके, देखो शूद्री। अब उसके बाद आता है डॉक्टर बी आर आम्बेडकर का, ये भी वन ऑफ द लर्नेड थे, who knew law, economics, everything. अब उनकी बुकों का नाम देखो इंग्लिश में रहेगा, who were called the Shudras the untouchables. तो आप लोग को जब हिंदी म-, या Marathi में लगे तो हमारा महात्मा फुले जी का नाम रख देना, ओके। लेकिन जब इंग्लिश में लिखे द अनटचेबल, छू हम लोग बोलते हैं ना, टच कर दिए थे तो हम लोग श्रापित हो गए, दूर जा दूर जा, तो वो अनटचेबल्स हो गए। और फिर हु वेयर द शूद्रास, मरा इंग्लिश में दिख रहा है तो वो बी आर आम्बेडकर की बुक होंगे, सबसे अच्छा ट्रिक है बच्चों। तो that's it for the day दोस्तों। आई होप आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक दबाइए, कमेंट करिए और इसका हाहाकार मचा दीजिए पूरे विश्व में। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day at sayonara. लेकिन वादे के साथ जरूर मिलेंगे दोबारा बच्चों, बाय।